मनीष जी, पिछले जब से एसबीआई ने इलेक्शन बॉन्ड इलेक्शन कमीशन को सारे तथ्य दे दिए, सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर दे दिए, इलेक्शन कमीशन ने उसको अपनी वेबसाइट पर डाल दिया, तब से सारे चैनलों पे जितने प्रवक्ता आते हैं, ये इंडी गैंग के, आम आदमी पार्टी के, congress के, समाजवादी पार्टी के, राजद के, ये सब ये सब एक सुर से एक बात कहते हैं कि वो तो ED के जरिए भाजपा ने चंदा वसूला या, और उसमें दो तीन कंपनियों का नाम गिनाते कि देखिए फलाने के छापा पड़ा था, उसने चालीस करोड़ चंदा दिया, उसने बीस करोड़ दिया, उसने तीस करोड़ दिया। और ये इस तरह से ये माहौल बनाते हैं कि ये ED की जो छापेमारी हो रही है ये चंदा वसूली के लिए हो रही है। लेकिन शर्म की बात यह है, ठीक है वो तो बैल हैं और उनको जहर उगलना है, वो पिछले दस साल से जहर उगल रहे हैं, वो तो मोदी के खिलाफ अच्छा भला नहीं बोलेंगे, इसलिए उनको मैं फ्री करता हूँ। लेकिन जो मनीष जी आप कहते हो मुझे, वो जब मैं ये सब इस तरह के नौटंकी देखता हूँ तो मुझे आप बार बार याद आते हो। जब आप कहते हो ना कि वो कहता था कि टेलीविजन में पढ़े लिखे आदमी नहीं चाहिए, तो मुझको लगता कि बिल्कुल सही कहता था कि इनमें से कोई पलट के जवाब नहीं देता। आज मनीष जी इंडियन एक्सप्रेस ने पूरी खबर छापी है और बड़े डिटेल में छापी है, और उसने बताया है कि 26 जनवरी 2019 से फरवरी फरवरी 2024, यानी समझिए एक महीना पंद्रह बीस पच्चीस दिन पहले तक का जो डाटा दिया है एसबीआई ने, उनमें जिन जो वो कंपनियां जिनके यहाँ ED ने छापा मारा, दर्शक जरा इसको ध्यान से सुन लें, मैंने खबर भी डाल दी, पढ़ लीजिएगा उसमें कि कुल 26 कंपनियां ऐसी थी जिनके यहाँ ED की कार्रवाई हुई थी। ED इनकम टैक्स या किसी और एजेंसी ने उनके यहाँ छापेमारी की थी, उनके खिलाफ कार्रवाई चल रही थी। उन कंपनियों ने उन 2019 26 फरवरी 2019 से 26 जनवरी 2019 से आपके फरवरी 2024 यानी पांच साल के अंदर उन कंपनियों ने मनीष जी पांच हजार एक सौ अस्सी कर एक सौ पांच हजार एक सौ उन्यासी करोड़ रुपए चंदा दिया सारी पार्टियों को कुल मिला के। छब्बीस कंपनियां पांच हजार एक सौ अस्सी करोड़ रुपए, मान लीजिए कि पांच हजार एक सौ अस्सी करोड़ रुपए उन लोगों ने चंदा दिया। लेकिन उसमें जो उसने जो ब्रेकअप दिया है इंडियन एक्सप्रेस ने बड़े डिटेल में छापा है उसको कि भाजपा को मिला है सैंतीस पॉइंट थ्री फाइव परसेंट, अड़तीस मान लीजिए उसको अड़तीस परसेंट चंदा। और जरा अब गौर करिए कि वो जो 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 जिनके खिलाफ कार्रवाई हुई, इसमें मनीष जी एक दूसरा पहलू मैं भी बताऊंगा तो इनका मुंह काला हो जाएगा इन खैरातियों का, कि अड़तीस परसेंट तो भाजपा को मिला और बासठ परसेंट जो चंदा है वो इंडी गैंग को मिला है। जैसे उसमें से टीएमसी को अट्ठारह परसेंट, congress को बारह परसेंट, डीएमके को साढ़े ग्यारह परसेंट, बीआरएस को नौ परसेंट, तो कुल मिला के इन्हीं चार कंपनी पार्टियों को तो 50 परसेंट हो जाता है, यानी भाजपा से तेरह परसेंट ज़्यादा, बाकी का जो और जो छुटभैया छोटे मोटे वो मिला के तो समझिए साठ बासठ परसेंट चंदा उन कंपनियों ने जिनके खिलाफ ED ने कार्रवाई की है, उन्होंने इन congress को, टीएमसी को, डीएमके को, इनको चंदा दिया है, यानी इंडी गैंग को चंदा दिया है। तो ये जो नाचा था पाड़ा और ये नाचा था जलील अंजुम, इनके मैंने आज निकाला है मनीष जी, इनके जरा वो दिखा दिए कैसा नाच रहे थे ये। तो इनका सबका आज मुंह काला हो गया कि जिस तरह से इन लोगों ने इलेक्शन का बॉन्ड को लेकर हुड़दंग करना शुरू किया था, तो ये सब निपट गए, क्योंकि अब जो तथ्य सामने आया है उसके बाद तो मनीष जी शकल दिखाने लायक नहीं, किस तरह से पूरे देश के साथ झूठ बोल रहे थे। तो अब इसका मनीष जी जरा दूसरा कनेक्शन समझिए। अब अब मैं इसका एक और एंगल बता रहा हूं दर्शकों को, जिसको संभवतः हमें हम ही लोगों के चैनल पे आपको मिलेगा, कि ये कारण क्या है कि जो 26 कंपनियां थी जिनके खिलाफ ED और आईटी और CBI का कार्रवाई कर रही थी, उन कंपनियों ने जो 5180 करोड़ रुपए दिया चंदा, उसमें से साठ बासठ परसेंट केवल इंडी गैंग को क्यों दिया? तो इसको मनीष जी अब अब तो अब तो क्योंकि तथ्य सामने है और सुप्रीम कोर्ट के आदेश में, तो इस पर तो कहीं अगर मगर ऐसा है किंतु परंतु हो नहीं सकता। तो मेरा तो मानना मनीष जी अब ये है कि क्योंकि ये जो 26 दागी कंपनियां थी जिनके ऊपर कार्रवाई हो रही थी और उन्होंने जो 5000 करोड़ दिया, उसमें से साठ बासठ परसेंट उन्होंने चंदा सिर्फ इसी इन इन लोगों को दिया था, इंडी गैंग को दिया था कि तुम लोग ED के खिलाफ हल्ला मचाओ, तुम लोग तुम लोग इनकम टैक्स के खिलाफ हल्ला मचाओ, तुम लोग CBI के खिलाफ हल्ला मचाओ।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये क्यों ना मान लिया जाए कि इनको 60 परसेंट जो सत्ताधारी दल है, जो सबसे बड़ा दल है, उसको 38 परसेंट, और जो ये खैराती गैंग है, ये जो विपक्षी है, जो ED के खिलाफ खूब जहर उगल रहा है, ED के खिलाफ लगातार झूठ बोल रहा है, उसको 60 परसेंट दिया उन कंपनियों ने, 26 कंपनियों ने, उन 26 कंपनियों ने जिनके खिलाफ ED ने जिनके खिलाफ ED ने की कार्रवाई हुई थी और वो इनको पैसा दे रही थी, और ये ये लगातार सरकार के खिलाफ हुड़दंग ये इंडी गैंग कर रहे थे, जिन्होंने उन कंपनियों से 60 परसेंट चंदा लिया है उनकी कुल रकम का जो जो दागदार है।
और ये पूरा पोल जो है इन सब का, इन सब के पूरे साजिश का पूरा खेल खुल रहा है।
तो ये
लेकिन दिल
सा, नहीं नहीं साजिश सा, साजिश नहीं मनीष जी, ये ये तो मैंने कहा ये भाजपा के लिए बड़ा मुद्दा है। जैसे news चैनल news चैनल तो बेपड़े कि ये बताएं कि ये इसीलिए हल्ला मचा रहे हैं ED के खिलाफ, क्योंकि जो दागी कंपनियां हैं जिनके खिलाफ कार्रवाई की है सरकार ने, उन्होंने इनको सबसे ज्यादा चंदा दिया है।
बड़ा
ये उनके क्योंकि और तो इनके पास सरकार है नहीं, तो पैदल है, सड़क पे हैं, इनके तो ये केवल चंदे के दम पर इनकी विरोध खरीदा है, और ये केवल उनसे पैसा खाकर सरकार के खिलाफ, ED के खिलाफ, इनकम टैक्स के खिलाफ और CBI के खिलाफ अभियान चला रहे हैं।
बिल्कुल, और इसीलिए हम लोग लगातार कहते हैं कि मामला हमारा सिर्फ हमारा सतीश जी का ये नहीं होता कि वीडियो हम विश्लेषण करें और खबर हम सिर्फ बताएं। हम सिर्फ खबर नहीं बताते, ना खबरों के पीछे की खबर बताते, हम खबरों के पीछे का षड्यंत्र बताते हैं और देश के खिलाफ उस साजिश के पीछे का खेल बताते हैं। कमाल की बात यह है कि इसीलिए क्यों एक गैंग जो है भारत द्रोहियों के हाथ सत्ता थमाना चाहता है, इतनी साजिश करने के बाद वो फेल होता है और हम जैसे लोग पूरे साक्ष्य और सबूत के साथ आते हैं और उसकी पूरी नैरेटिव को काटने की एक कोशिश करते हैं, देश को वो सच बताने की कोशिश करते हैं।